प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज मध्य प्रदेश की रेहड़ी पटरी वालों के साथ करेंगे स्वनिधि संवाद। प्रधानमंत्री ने कहा, कार्यक्रम के जरिए परिश्रमी स्ट्रीट वेंडर्स के अनुभवों को जानने का मिलेगा मौका। स्ट्रीट वेंडर्स की मदद के लिए जून में लॉन्च की गई थी पीएम स्वनिधि योजना। शंघाई सहयोग संगठन की विदेश मंत्रियों की परिषद की बैठक में शामिल होने के लिए विदेश मंत्री एस जयशंकर पहुँचे मॉस्को। इससे पहले विदेश मंत्री ने किया ईरान का दौरा। ईरान के विदेश मंत्री जावेद जरीफ के साथ हुई सार्थक बैठक। सुशांत सिंह राजपूत मामले में मुख्य आरोपी रिया चक्रवर्ती की जमानत याचिका हुई खारिज। अदालत ने 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेजा। एनसीबी ने कहा, रिया द्वारा दी गई जानकारी की जाँच करने की जरूरत। देश में कोरोना रिकवरी दर हुई सतहत्तर दशमलव छह पांच फीसदी। कोरोना के कारण मौतों के मामले में वैश्विक औसत तीन दशमलव दो आठ प्रतिशत के मुकाबले भारत में मृत्यु दर महज एक दशमलव सात शून्य प्रतिशत। देश के सत्रह राज्यों में मृत्यु दर एक प्रतिशत से भी कम। स्वास्थ्य मंत्रालय ने उद्यमिता प्रशिक्षण, उच्च शिक्षण संस्थानों और स्कूलों के लिए जारी किए दिशा निर्देश। स्वैच्छिक आधार पर नौवीं से बारहवीं कक्षा के छात्रों के लिए स्कूलों को आंशिक रूप से खोलने के लिए इक्कीस सितंबर से होगी अनुमति। दिल्ली मेट्रो की ब्लू और पिंक लाइन सेवा आज से बहाल। यूएस ओपन में 2018 की विजेता जापान की नाओमी ओसाका और अमेरिका की जेनिफर ब्रांडी पहुँची सेमीफाइनल में। पुरुष एकल वर्ग में अलेक्जेंडर ज्वारेव से भी बनाई सेमीफाइनल में जगह। नमस्कार, समाचारों में आप सभी का स्वागत है। शुरुआत करेंगे इस वक्त की अहम खबर के साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज मध्य प्रदेश की रेहड़ी पटरी वालों के साथ स्वनिधि संवाद करेंगे। भारत सरकार द्वारा कोविड 19 महामारी से प्रभावित निर्धन रेहड़ी पटरी वालों को पुनः आजीविका से जोड़ने के लिए पीएम स्वनिधि योजना भारत सरकार द्वारा 1 जून 2020 को प्रारंभ की गई थी। मध्य प्रदेश राज्य द्वारा इस योजना के अंतर्गत साढ़े चार लाख पात्र स्ट्रीट वेंडर्स का पंजीकरण किया गया और चार लाख से अधिक स्ट्रीट वेंडर्स को परिचय पत्र तथा वेंडर प्रमाण पत्र जारी किए गए। मध्य प्रदेश राज्य ने ढाई लाख दो दशमलव चार पांच लाख योग्य लाभार्थियों के आवेदन पोर्टल पर बैंकों के समक्ष प्रस्तुत कर दिए हैं।
और विदेश मंत्री एस जयशंकर शंघाई सहयोग संगठन एससीओ के विदेश मंत्रियों की आज से शुरू हो रही बैठक में शामिल होने के लिए रूस के चार दिनों के दौरे पर मॉस्को पहुँच गए हैं। उनका ये दौरा रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की रूस की राजधानी की यात्रा करने के महज कुछ ही दिनों बाद हो रहा है। राजनाथ आठ सदस्यीय एससीओ के रक्षा मंत्रियों की बैठक में शामिल होने के लिए यहाँ आए थे। एससीओ के सदस्य देशों में भारत और चीन भी शामिल हैं। ये परिषद की तीसरी बैठक होगी जिसमें भारत पूर्ण सदस्य के तौर पर सम्मिलित होगा। रूस पहुँचने से पहले जयशंकर कल तेहरान में रुके और अपने ईरानी समकक्ष जवाद शरीफ के साथ वार्ता की, जिसमें द्विपक्षीय एवं क्षेत्रीय घटनाक्रमों के विभिन्न पहलू शामिल थे। उन्होंने ट्वीट किया, तेहरान में रुकने के दौरान विदेश मंत्री जवाद ज़रीफ के साथ सार्थक बैठक हुई। उन्होंने ट्वीट किया, तेहरान में रुकने के दौरान ईरानी विदेश मंत्री जवाद शरीफ के साथ उपयोगी बैठक हुई, द्विपक्षीय संबंधों पर चर्चा हुई और क्षेत्रीय घटनाक्रमों का जायजा लिया गया। बेहतरीन मेहमान नवाजी के लिए उनका धन्यवाद। ईरानी विदेश मंत्रालय ने भी एक ट्वीट में कहा कि दोनों देशों ने द्विपक्षीय संबंधों को उनके सभी संदर्भों में मजबूत बनाने पर जोर दिया। ईरान के विदेश मंत्री जवाद जरीफ ने ट्वीट में कहा, आज वार्ता के लिए तेहरान में मेरे भारतीय समकक्ष डॉक्टर एस जयशंकर की मेजबानी करने में खुशी हुई। द्विपक्षीय संबंधों और व्यापार के विस्तार पर चर्चा की और महत्वपूर्ण क्षेत्रीय मुद्दों पर विचारों का आदान प्रदान किया। हमारे पड़ोस के साथ हमारी सक्रिय भागीदारी हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी पिछले शनिवार को रूस से स्वदेश लौटते समय तेहरान में रुके थे और अपने ईरानी समकक्ष ब्रिगेडियर जनरल आमिर हातमी से उन्होंने बातचीत की थी। और इस खबर पर जुड़ रहे हैं हमारे साथ संवाददाता अभिषेक झा। अभिषेक, सबसे पहले एससीओ की बात कर लेते हैं, कितनी महत्वपूर्ण ये बैठक होने वाली है जहाँ पर एस जयशंकर पहुँचे हैं।
अब जया, ये तीसरा मौका होगा जब जब से भारत एससीओ का पूर्णकालिक सदस्य बना है, उसके बाद से ये भारत इसमें हिस्सा लेगा। आज की जो बैठक होने वाली है उसमें मुख्य रूप से आने वाली शिखर बैठक की चर्चा होगी। शिखर बैठक जिसमें कि एससीओ के जो सारे जो स्टेट एग्जीक्यूटिव्स हैं, जो हेड ऑफ स्टेट्स हैं, वो हिस्सा लेंगे। भारत का नेतृत्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर सकते हैं। तो <clears throat> उस मीटिंग में क्या हो, क्या कुछ उस, उस पर डिस्कशन हो, इसका ब्लूप्रिंट, इसका खाका तैयार किया जा रहा है और ये मुख्य मुद्दा रहेगा आज के बैठक में। उसके अलावा जो प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे हैं, जो क्षेत्रीय सुरक्षा के मुद्दे हैं, जो एससीओ के क्षेत्र से जुड़े हुए मुद्दे हैं, आतंकवाद का मुद्दा हो, कोरोना महामारी के दरमियान दुनिया ने किस तरह से रिएक्ट किया और क्या कुछ और किए जाने की जरूरत है, इन तमाम विषयों पर गहन विस्तार से चर्चा होगी, क्योंकि सभी जो एससीओ मेंबर स्टेट हैं उनके विदेश मंत्री आज यहाँ पर मौजूद होंगे। यहाँ पर एक और मौका होगा, चीन के विदेश मंत्री और वांगी और पाकिस्तान के विदेश मंत्री भी यहाँ पर मौजूद होंगे एक साथ। तो ये एक अवसर भी हो सकता है जब भारत एससीओ मंच या कहे तो दुनिया के एक प्रमुख मंच के सामने अपनी जो तमाम चिंताएँ हैं वो इशारों में बता सकता है कि किस प्रकार से टेररिज्म और एक्सपेंशनिज्म जो है, ये दो मुद्दे हैं तत्काल जो भारत को सीमाओं पर परेशान कर रहे हैं और दुनिया के तमाम देशों को इस चीज को एक्नॉलेज करना चाहिए और इस चीज पर भारत अपने सहयोग ढूंढ सकता है अपने सेंट्रल एशिया के देशों के साथ।
बिल्कुल देखना होगा, वाकई काफ़ी महत्वपूर्ण होगी क्योंकि ये दौरा जो हो रहा है उनका वो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के रूस की राजधानी की यात्रा के महज कुछ दिन बाद हो रहा है। साथ ही साथ अगर हम तेहरान की बात करें तो वहाँ पर भी इससे इतर एससीओ बैठक से इतर जो डॉक्टर एस जयशंकर है वो वहाँ पर भी रुके और वहाँ पर भी उनकी महत्वपूर्ण बातचीत हुई और दोनों देशों की तरफ से ट्वीट पर जानकारी भी दी गई है। लेकिन और कुछ अपडेट और और कुछ अगर आप देखें इस पूरी यात्रा के अगर मायने और समझना चाहें तो किस तरह से आप कहेंगे?
देखिए जया, ईरान हमारा एक बहुत बड़ा स्ट्रेटेजिक पार्टनर है और थोड़ा सा कहें तो एक हमारा एक्सटेंडेड नेबरहुड का भी वो हिस्सा रहा है। ईरान से हमारे जो ताल्लुकात हैं वो परंपरागत रूप से रहे हैं। ईरान हमारा एक बहुत बड़ा ऑयल सप्लायर रहा हुआ है, सबसे बड़ा ऑयल सप्लायर रहा हुआ है। हालाँकि बाद के अभी पिछले कुछ सालों में अमेरिकी जो सैंक्शन है उसके बाद भारत और ईरान का तेल इंपोर्ट काफी कम हुआ है। तो अभी हमने देखा कि पिछले हफ्ते विदेश जो रक्षा मंत्री हैं वो राजनाथ सिंह वो ईरान की यात्रा पर थे। भारत लौटते वक्त अभी जब विदेश मंत्री गए हैं तो वो वहाँ पर अपने विदेश मंत्री जो वहाँ के विदेश मंत्री हैं जावेद ज़रीफ उनसे मिलते हुए गए हैं। तो ये एक भारत और ईरान के रिश्तों में एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर की तरह भी देखा जाना चाहिए, जहाँ पर दोनों देश एक दूसरे की चिंताओं को खासतौर पर अफगानिस्तान को लेकर, क्योंकि अफगानिस्तान ईरान का बहुत ही बॉर्डरिंग स्टेट है और अफगानिस्तान में जो भी पीस निगोशिएशन हो रही है उसका ईरान पर सीधा प्रभाव पड़ सकता है।
जी। हम्म
अफगानिस्तान में जो भी सरकार बनेगी या जो भी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी रहेगी उसका भारत के सामरिक और भारत का जो स्ट्रेटेजिक महत्व है वो उस पर काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो वो भी एक कॉमन एजेंडा है दोनों देशों के बीच में। इसके अलावा जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज है और तमाम जो गल्फ कंट्रीज के बीच में जो तनाव है उनको लेकर भी भारत और ईरान के विदेश मंत्रियों के बीच में बातचीत होगी, ऐसा हम मान सकते हैं।
हम्म हम्म
हालाँकि किसी ऑफिशियल वक्तव्य का हमें अभी भी इंतजार है। दोनों देशों के विदेश मंत्रियों ने अपने जो ट्वीट है उसमें बताया कि किस प्रकार से वार्ता में रीजनल सिक्योरिटीज और जो बायलैटरल कोऑपरेशन है उनकी चर्चा की गई है।
जी।
एक महत्वपूर्ण मौका है जब भारत अपने तमाम जो गल्फ के देश हैं उनके साथ एक आउटरीच कर रहा है, उनके साथ एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर ले रहा है।
बिल्कुल।
ऐसे वक्त में जब भारत को जो अपने बॉर्डर्स हैं उन पर एक तनाव है और अपने ट्रेड और अपने जो स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हैं दुनिया के अलग अलग हिस्सों में उसको सुरक्षित रखना है और सुनिश्चित रखना है, तो ये एक बड़ा कदम है भारत के पॉलिसी मेकर्स के तरफ से।
जी। हम्म बिल्कुल, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया इस जानकारी के साथ जुड़ने के लिए। आपसे आगे भी संपर्क करते रहेंगे जी। विदेश मंत्री एस जयशंकर एस जयशंकर शंघाई सहयोग संगठन के देश मंत्रियों की आज से शुरू हो रही बैठक में शामिल होने के लिए रूस पहुँच चुके हैं और इस पर हम आपको लगातार अपडेट देते रहेंगे।
और अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए द्वारा कल विश्व सौर प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आयोजन किया गया। एक सौ तिरपन देशों के छब्बीस हजार से अधिक प्रतिभागी इस सम्मेलन में शामिल हो रहे हैं। इस सम्मेलन में सौर ऊर्जा की अगली पीढ़ी की प्रौद्योगिकियों को लेकर नवीन और नवीकरणीय और सस्ती टिकाऊ स्वच्छ हरित ऊर्जा के उत्पादन में तेजी लाने के बारे में विचार विमर्श किया जा रहा है। नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संदेश पढ़ा। सम्मेलन में भारत के नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन और इंटरनेशनल सोलर अलायंस के बीच सैंतालीस परियोजनाओं को लागू करने के समझौते पर भी दस्तखत किए गए। इस समझौते के तहत एनटीपीसी आईएसए के सैंतालीस सदस्य देशों में सौर ऊर्जा उत्पादन परियोजनाएं शुरू करेगा।
I strongly urge all nations to join this critical initiative to protect our Mother Earth and scale up the utilization of solar energy as a tool against climate change. India has the lowest per capita carbon emissions in the world, but we have still pressed ahead with the deployment of renewable energy at a frenetic pace. We have enhanced our installed renewable capacity by two and a half times and increased our solar installed capacity by more than 13 times. Globally, India now ranks fourth in the terms of renewable power.
उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने लोगों से नेत्रदान करने और इसके लिए अन्य लोगों को भी प्रेरित करने की अपील करते हुए इसे श्रेष्ठ दान बताया है। उन्होंने राष्ट्रीय नेत्रदान पखवाड़ा पर एक डिजिटल कार्यक्रम को संबोधित करते हुए दृष्टि बाधिता को बड़ी चुनौती बताया और कहा कि करीब छियालीस लाख लोग भारत में दृष्टिहीन हैं और उनमें से ज्यादातर लोग पचास वर्ष से अधिक आयु के हैं। उपराष्ट्रपति ने कहा कि अभी भी देश में कम संख्या में ही लोग अंगदान करते हैं, लिहाजा लोगों को जागरूक बनाकर और जिला स्तर पर अंग प्रतिरोपण के लिए पर्याप्त बुनियादी ढांचा तैयार कर मानसिकता में बदलाव लाने की जरूरत है। उन्होंने हर नागरिक से, खासकर युवाओं से अपनी आशंकाओं को पीछे छोड़ते हुए अंगदान करने का संकल्प लेने की अपील की। और सुशांत सिंह राजपूत केस में ड्रग एंगल सामने आने के बाद नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने रिया चक्रवर्ती को गिरफ्तार कर कल कोर्ट में पेश किया। कोर्ट ने रिया को चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। रिया के वकील सतीश मान शिंदे ने रिया के लिए जमानत की अर्जी दी थी, जिसे कोर्ट ने खारिज कर दिया। एनसीबी ने रिया की जमानत का विरोध करते हुए कहा कि रिया चक्रवर्ती मामले में आरोपी हैं, वह यदि जमानत पर रिहा होती हैं तो मामले को प्रभावित कर सकती हैं। रिया ने कई अहम बातें बताई हैं जिन पर जांच जरूरी है। बता दें, एनसीबी में रिमांड कॉपी में रिया को ड्रग सिंडिकेट का सक्रिय सदस्य बताया गया है। इसके मुताबिक रिया ने ड्रग लेने की बात नहीं कबूली है। वे सुशांत सिंह राजपूत के लिए ड्रग मुहैया करवा रही थी और पेडलर्स के संपर्क में थी। सुशांत के कहने पर पेडलर्स को पैसे रिया ने दिए थे।
और मुंबई से इस वक्त जुड़ रही है हमारी संवाददाता श्यामा मिश्रा। श्यामा, सबसे पहले आपसे ये जानना चाहेंगे कि इस वक्त क्या कुछ अपडेट मिल रहा है, क्योंकि कल पहली रात कटी है रिया चक्रवर्ती की जेल में, और क्या कुछ आगे की रणनीति रहेगी रिया की तरफ से भी और जाँच एजेंसियों की तरफ से भी?
जी बिल्कुल, जाँच एजेंसियों की तरफ से तो आज की जो रणनीति रहेगी वो ये रहेगी कि चक्रवर्ती, सैमुअल मिरांडा और दीपेश सावंत की आज कस्टडी खत्म हो रही है, उसके बाद में उसे एक्सटेंड कराने की रणनीति रहेगी। साथ ही ये भी बताया जा रहा है कि रिया चक्रवर्ती की ओर से हायर कोर्ट में फिर से बेल अपील होने की कोशिश हो सकती है, फिर से ये प्रोसेस हो सकता है कि उन्हें वापस से बेल आ, मिल जाए, इसकी प्रक्रिया प्रक्रिया वो स्टार्ट कर दें। देखना ये होगा कि कोर्ट किस तरीके से रिएक्ट करता है और जाँच एजेंसियाँ हैं वो किस तरीके से इसे डील करती हैं। साथ ही ये भी है कि जिस तरीके से क्रॉस एग्जामिनेशन की बात चल रही है कि सामने सामने जो शौविक है रिया चक्रवर्ती या सैमुअल मिरांडा दीपेश सावंत है, उनके सामने रिया चक्रवर्ती जो स्टेटमेंट्स हैं वो और इंफॉर्मेशन और खुलासे कैसे हो सकें उसके ऊपर भी जोर रहेगा। साथ ही फिलहाल की जो अभी कह सकते हैं एक तरीके से जो आईपीसी लगाए हुए हैं रिया चक्रवर्ती के ऊपर में, जो जिसके तहत अरेस्ट किए गए हैं वो काफी संगीन है, क्योंकि जिस तरीके से वो लेन देन करती थी या फाइनेंशियल मैटर्स में इन्वॉल्व रहती थी प्रोक्योरमेंट में ड्रग्स के या साइकोट्रोपिक सब्सटेंसेस के, तो ये अगर जो जो उनके ऊपर में चार्जेस लगे हुए हैं, अगर ये सारे चार्जेस होते हैं तो वो 10 साल जितने लंबे जेल में जा सकती हैं। इसीलिए रणनीति तो रिया चक्रवर्ती की ओर से यही रहेगी कि उन्हें बेल के ऊपर में जल्द से जल्द निकाला जाए।
बिल्कुल, तो देखते हैं कि क्या कुछ आगे इसमें जानकारी मिलती है, क्योंकि ये केस रोज नए मोड़ ले रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया श्यामा इस जानकारी के साथ जुड़ने के लिए। और केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने कक्षा 9 से 12 तक के छात्रों के लिए स्कूल को आंशिक रूप से खोलने के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। ये फैसला स्वैच्छिक आधार पर होगा और छात्र अध्यापकों से परामर्श ले सकेंगे। इस तरह की गतिविधि को 21 सितंबर से मंजूरी दी जाएगी। इन दिशा निर्देशों में सामाजिक दूरी का पालन, मास्क पहनना, बार-बार हाथ धोना और आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड करना अनिवार्य होगा। इसके अलावा छात्रों को अभिभावकों से लिखित मंजूरी जरूरी होगी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने उच्च शिक्षण संस्थानों और उद्यम प्रशिक्षण केंद्रों को 21 सितंबर से अपनी कक्षाएँ बहाल करने की अनुमति दे दी है। इस बारे में मंत्रालय ने कल एसओपी भी जारी किया। निर्देश में कंटेनमेंट जोन से बाहर के संस्थानों को ही खोलने की अनुमति दी गई है। साथ ही ऐसे छात्र या संस्थान के कर्मचारी जो कंटेनमेंट जोन में रह रहे हैं, उन्हें संस्थान में आने के लिए नहीं कहा गया है। मंत्रालय ने अलग-अलग समय पर कक्षाएँ आयोजित करने, डेस्कों के बीच 6 फुट की दूरी बनाने और समय-समय पर सैनिटाइजर का इस्तेमाल करने जैसे कोविड 19 सुरक्षा उपाय अपनाने को कहा है।
दिशा निर्देश के अनुसार कक्षाओं में कुर्सियों और डेस्कों के बीच छह फुट की दूरी रखने को कहा गया है। दिशा निर्देशों के अनुसार साझा छात्रावासों में बिस्तरों के बीच छह फुट की दूरी रखने के लिए कहा गया है। साथ ही भोजनालयों में हर वक्त एक दूसरे से दूरी बनाए रखने की बात भी कही गई है। भोजन का समय अलग अलग कर दिया जाना चाहिए ताकि भीड़ न हो। संस्थानों में सिर्फ बिना लक्षण वाले छात्रों और कर्मचारियों को ही प्रवेश दिया जाएगा। शिक्षण संस्थानों में आगंतुकों के आने पर रोक लगाई गई है। इसके अलावा परिसर और छात्रावासों के संक्रमण मुक्त रखने के लिए उपायों को अपनाने पर जोर दिया गया है। और भारत में कोरोना मरीजों के लिए बेहतर स्वास्थ्य सुविधाओं की बदौलत अब तक ठीक होने वाले मरीजों की संख्या तैंतीस लाख तेईस हजार के ऊपर हो गई है। देश में कोरोना से रिकवरी दर सुधरकर सतहत्तर दशमलव छह पांच प्रतिशत हो गई है। पिछले 24 घंटों में तिहत्तर हजार पांच सौ इक्कीस मरीज ठीक हुए हैं। वहीं मृत्यु दर भी घटकर एक दशमलव सात शून्य प्रतिशत हो गई है। वहीं पिछले 24 घंटों में दस लाख अट्ठानवे हजार से ज्यादा कोविड नमूनों की जांच हुई है। भारत सरकार की टेस्ट, ट्रैक और ट्रीट की रणनीति के व्यापक और सोची समझी कार्रवाइयों के तहत मृत्यु दर कम हुई है। और देश में कोविड 19 से होने वाली मृत्यु दर एक दशमलव सात प्रतिशत से कम है और इस कम मृत्यु दर को भी भारत लगातार सुधारने की कोशिश कर रहा है। देश में कोविड 19 से होने वाली मृत्यु दर वैश्विक औसत तीन दशमलव दो आठ प्रतिशत की तुलना में काफी कम है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने ट्वीट कर कहा कि हमारा मकसद एक प्रतिशत से कम का राष्ट्रीय सीएफआर यानी मृत्यु दर हासिल करना है। देश में अभी सत्रह राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ऐसे हैं जहां कोविड 19 से होने वाली मृत्यु दर एक प्रतिशत से कम है, जिसमें मिजोरम, दमन एवं दीव और दादर एवं नागर हवेली, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, सिक्किम, असम, केरल, उड़ीसा में तो मृत्यु दर आधे प्रतिशत से भी कम है। ये सब मानक उपचार प्रोटोकॉल के कारण संभव हो सका है। और सरकार ने सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम power grid corporation of India limited को उसकी सहायक कंपनियों की संपत्तियों के मौद्रीकरण की अनुमति दे दी है। ये बिक्री अवसंरचना निवेश ट्रस्ट के जरिए की जाएगी। इससे कंपनी को पहली खेप में सात हजार करोड़ रुपए मिलने की उम्मीद है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई मंत्रिमंडल की आर्थिक मामलों की समिति ने एक अहम निर्णय लेते हुए पावर ग्रिड कॉरपोरेशन को अवसंरचना निवेश ट्रस्ट के जरिए संपत्तियों का मौद्रीकरण करने को मंजूरी दे दी है। ये पहला मौका होगा जब बिजली क्षेत्र का कोई सार्वजनिक उपक्रम अपनी परिसंपत्तियों को इनविट प्रणाली के जरिए मौद्रीकरण करेगा और उसमें प्राप्त राशि के नए और निर्माणाधीन पूंजीगत परियोजनाओं में इस्तेमाल करेगा। पावर ग्रिड की इन परिसंपत्तियों में उच्च क्षमता की ट्रांसमिशन लाइनें और सब स्टेशन शामिल हैं।
और कोविड 19 के कारण 171 दिनों तक बंद रही दिल्ली मेट्रो की ब्लू और पिंक लाइन पर सेवा आज से बहाल हो गई है। दिल्ली मेट्रो ने संचालन के समय में कटौती और कोविड 19 सुरक्षा उपायों के साथ सोमवार से येलो लाइन पर सेवा बहाल की थी। महामारी के कारण 22 मार्च से ही दिल्ली एनसीआर में मेट्रो सेवा रोक दी गई थी। मेट्रो ने कहा है कि दिल्ली मेट्रो आज से अपनी ब्लू लाइन द्वारका सेक्टर 21 से इलेक्ट्रॉनिक सिटी वैशाली और पिंक लाइन मजलिस पार्क से शिव विहार पर सेवा शुरू कर रही है। इन दोनों लाइनों पर सेवाएँ सुबह सात से 11 बजे और शाम को चार से रात आठ बजे तक उपलब्ध रहेंगी। हमारे साथ और जानकारी के साथ जुड़ रहे हैं संवाददाता गिरीश निशाना। गिरीश, आपसे जानना चाहेंगे सबसे पहले कि आ, किस तरह से होंगे नियम मेट्रो में ट्रैवल करने के लिए और साथ ही साथ लोगों के लिए एक बड़ी सहूलियत की बात है, तो किस तरह से उधर भी प्रतिक्रिया आ रही है?
देखिए जया, मैं आपको बताना चाहूँगा क्योंकि 171 दिनों बाद ब्लू और पिंक लाइन आज से सुबह सात बजे से आरंभ हो चुकी है। सुबह सात बजे से लेकर 11 बजे तक सुबह के समय में ये रहेगी और शाम में चार बजे से लेकर रात को आठ बजे तक ये मेट्रो चलेगी। और कहीं ना कहीं जो गाजियाबाद के वैशाली से लेकर द्वारका सेक्टर 21 तक ये मेट्रो फिर से आरंभ हुई है। इसके अलावा नोएडा के इलेक्ट्रॉनिक सिटी से लेकर द्वारका और पिंक पिंक लाइन की बात की जाए तो पिंक लाइन पर शिव विहार से कहीं ना कहीं ये मेट्रो चालू हुई है। मैं अपने कैमरा सहयोगी संदीप से कहूँगा कि वे दृश्य दिखाएँ, जहाँ देख सकते हैं इस समय हम ब्लू लाइन पर मौजूद हैं और ब्लू लाइन पर लोग काफ़ी उत्साहित हैं क्योंकि जो गाजियाबाद से आने वाला व्यक्ति है और उसको द्वारका तक जाना है, लंबे जो दूरी तय करनी है उसको बहुत सहूलियत हो गई है। हालांकि सामाजिक दूरी का पूरी तरह से ध्यान रखा जा रहा है। मेट्रो स्टेशनों पर खासतौर पर जो है सैनिटाइज किया जा रहा है, जो भी अपना सामान लेकर आ रहा है उसको सैनिटाइज किया जा रहा है, हाथों को सैनिटाइज किया जा रहा है, थर्मल स्कैनिंग की जा रही है। तमाम व्यवस्था दिल्ली मेट्रो ने यहाँ पर की है और लंबे समय तक कहीं ना कहीं ये बंद लाइन थी और 171 दिनों बाद फिर से ये दिल्ली मेट्रो की सेवा आरंभ हो पाई है और कहीं ना कहीं मजलिस पार्क से शिव विहार के लोगों को भी कहीं ना कहीं फ़ायदा मिलेगा। और इस तरह से कहीं ना कहीं जो दिल्ली की जो लाइफलाइन कही जाती है, परिवहन का जो जरिया, मुख्य जरिया कहा जाता है, उससे कहीं ना कहीं लोगों को काफ़ी फ़ायदा मिल रहा है। लोग काफ़ी उत्साहित हैं इस मेट्रो के आरंभ होने के बाद। और इस मेट्रो के आरंभ होने के साथ यानी कि इन दोनों लाइन, पिंक लाइन और ब्लू लाइन के आरंभ होने के बाद 28 इंटरचेंज स्टेशन भी इनके साथ जुड़ जाएंगे।
जी। बिल्कुल, तो येलो लाइन की सेवा पहले बहाल हो गई थी और अब ब्लू और पिंक लाइन भी की शुरुआत हो गई है। बहुत बहुत शुक्रिया गिरीश। तो मेट्रो दिल्ली की लाइफलाइन कही जाती है और इसकी शुरुआत होने से काफ़ी लोगों को सहूलियत हुई है।
और यहाँ पर रुक करेंगे, एक और अहम खबर आ रही है। सुरक्षा बलों ने दक्षिणी कश्मीर के कुलगाम जिले में कांजीकुड इलाके में स्थित जवाहर सुरंग से कल शाम दो आतंकवादियों को गिरफ्तार किया। पकड़े गए आतंकियों की पहचान शोपियां स्थित छोटीपोरा निवासी बिलाल अहमद कुट्टी और शाहनवाज अहमद मीर के तौर पर की गई है। पुलिस के मुताबिक जम्मू से श्रीनगर आ रही ट्रक, जिसका रजिस्ट्रेशन नंबर जे के टू टू बी एक सात तीन सात था, से इन आतंकियों को पकड़ा गया है। जांच के दौरान इन आतंकियों के पास से दो ए के सैंतालीस, एक आई ई डी का बक्सा, तीन मैगजीन के साथ एक एम चार यू एस कार्बाइन और बारह मैगजीन के साथ छह चाइनीज पिस्टल भी जब्त किए गए हैं। और दुनिया भर में एक तरफ जहां कोविड उन्नीस से प्रभावित लोगों की संख्याओं में लगातार बढ़ोतरी हो रही है, वहीं दूसरी तरफ कोरोना को मात देकर स्वस्थ होने वालों की संख्याओं में भी लगातार वृद्धि हो रही है। कोरोना वायरस से विश्व भर में संक्रमित लोगों की संख्या दो करोड़ सतहत्तर लाख से ज्यादा हो चुकी है। करीब एक करोड़ अट्ठानवे लाख से ज्यादा लोग कोविड उन्नीस को मात देकर जंग जीत चुके हैं, जबकि इस महामारी से विश्व भर में अब तक करीब नौ लाख से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। और कोरोना वायरस पर काबू पाने के लिए बन रही वैक्सीन पर तेजी से काम चल रहा है, लेकिन इन सब के बीच एस्ट्राजेनेका और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को वैक्सीन के ट्रायल को रोकना पड़ा है। मानव परीक्षण में शामिल एक व्यक्ति के बीमार पड़ने से इस पूरी प्रक्रिया को रोकना पड़ा है। एस्ट्राजेनेका ने कहा है कि ये एक रूटीन रुकावट है, क्योंकि परीक्षण में शामिल व्यक्ति की बीमारी के बारे में अभी तक कुछ समझ में नहीं आ रहा। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में वैक्सीन के ट्रायल पर पूरी दुनिया की निगाहें टिकी हुई हैं। इस वक्त दुनिया भर में करीब एक दर्जन जगहों पर कोरोना वैक्सीन का ट्रायल चल रहा है, लेकिन जानकारों का मानना है कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का ट्रायल सबसे आगे है। और जॉर्डन में नियमित अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें शुरू हो गई हैं। कोविड उन्नीस महामारी के कारण करीब छह महीने तक अंतर्राष्ट्रीय हवाई सेवा निलंबित थी। जॉर्डन आने वाले यात्रियों को यात्रा के अनिवार्य परीक्षण के साथ साथ यात्रा के बहत्तर घंटों के भीतर एक कोविड जांच प्रमाण पत्र की जरूरत होगी। विदेशी यात्रियों को एक सप्ताह तक आइसोलेशन में रहना होगा। जॉर्डन सरकार को कोरोना महामारी के चलते अंतर्राष्ट्रीय उड़ान सेवा कई बार स्थगित करनी पड़ी थी, ताकि देश में कोविड उन्नीस के मामलों पर काबू पाया जा सके। तो कोविड उन्नीस के कारण छह महीने तक हवाई सेवा निलंबित थी। विदेशी यात्रियों को एक सप्ताह तक आइसोलेशन में भी रहना होगा। और खेल की दुनिया की बात करें तो यूएस ओपन की पूर्व चैंपियन जापान की नाओमी ओसाका ने शानदार खेल दिखाते हुए अंतिम चार में जगह पक्की कर ली है। पूर्व चैंपियन ने सीधे सेटों में जीत दर्ज कर यूएस ओपन के सेमीफाइनल में जगह बनाई। जापान की चौथी वरीयता प्राप्त खिलाड़ी और 2018 की चैंपियन ओसाका ने शेल्बी रॉजर्स को 6-3, 6-4 से पराजित किया।
अमेरिका की जेनिफर ब्राडी ने भी एक अन्य क्वार्टर फाइनल मुकाबले में यूलिया पुतिनसेवा को 6-3, 6-2 से हराने में कामयाबी पाई। नाओमी ओसाका का सेमीफाइनल में अमेरिका की जेनिफर ब्राडी से होगा मुकाबला। वहीं पुरुष वर्ग में जर्मनी के पांचवीं वरीयता प्राप्त अलेक्जेंडर ज्वेरेव ने अपनी दमदार सर्विस के दम पर पहली बार यूएस ओपन के सेमीफाइनल में जगह सुरक्षित की है। ज्वेरेव ने पहला सेट छह एक से गंवाने के बाद शानदार वापसी करते हुए क्रोएशिया के सत्ताईसवें वरीयता प्राप्त बोर्ना कोरिच के खिलाफ अगले तीनों सेट कड़े मुकाबले में जीतते हुए मैच को एक छह, सात छह, सात छह और छह तीन से अपने नाम किया। मां का दूध शिशु को कई स्वास्थ्य समस्याओं से सुरक्षित रखता है और यदि शिशु बीमार हो जाए तो उसको जल्द ठीक करने में सहायता करता है। आइए समझते हैं कि मां का दूध शिशु के लिए कितना आवश्यक है।
माँ का दूध शिशु के लिए वरदान है। शिशु को छह माह की आयु तक सिर्फ माँ के दूध की आवश्यकता होती है। स्तनपान कराने से माँ और शिशु के बीच भावनात्मक संबंध मजबूत बनता है।
बच्चों के स्वस्थ जीवन की नींव नवजात शिशु के पोषण से होती है और नवजात शिशु के लिए सर्वोत्तम और पौष्टिक आहार है केवल और केवल माँ का दूध। बच्चे के जन्म के आधे एक घंटे के अंदर ही माँ का दूध आरंभ कर दें और बच्चे को छः महीने का होने तक केवल माँ का दूध ही दें। ऊपर का दूध, पानी या कोई भी और तरल पदार्थ बच्चे के लिए हानिकारक सिद्ध हो सकता है।
माँ का दूध शिशु के लिए कई मायनों में लाभकारी है। शिशु को जरूरी पोषक तत्व माँ के दूध से मिल जाते हैं। माँ का दूध शिशु को संक्रमण से बचाता है। माँ के दूध में एंटीबॉडीज होते हैं। शिशु में रोग प्रतिरोधक क्षमता इससे मजबूत होती है। शिशु को दस्त और निमोनिया जैसी बीमारियाँ होने का खतरा कम हो जाता है। उसका शारीरिक विकास बेहतर होता है। शिशु के मस्तिष्क का विकास बेहतर होता है। माँ का दूध पीने वाले शिशुओं का बौद्धिक विकास भी बेहतर होता है। माँ और शिशु का भावनात्मक जुड़ाव मजबूत बनता है। जीवन में आगे चलकर मधुमेह, उच्च रक्तचाप और हृदय रोग जैसी बीमारियाँ होने की संभावना भी कम हो जाती है। शिशु को स्तनपान कराएँ, जिससे शिशु स्वस्थ रहे और उसका जीवन बेहतर बने। Kiran Bhardwaj, DD news.
तो स्वस्थ माँ स्वस्थ बच्चा। इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही, लेकिन खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। आप बने रहिए dd News के साथ। मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।
चलिए फिर से बच्चे बन जाते हैं। बच्चों और बचपन से।